हेलो एवरीवन, नमस्कार। हमारे यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, Vishwakarma puja हर साल 17 सितंबर को मनाई जाती है। इस बार देश में कुछ हिस्सों में आज यानी कि 16 सितंबर के दिन बुधवार को विश्वकर्मा की पूजा की जा रही है, तो कहीं मतलब कल भी पूजा होगी। कई राज्यों में मतलब कल 17 सितंबर को पूजा की जाएगी। राशि के अनुसार Vishwakarma puja कन्या संक्रांति को मनाई जाती है। इसी दिन भगवान विश्वकर्मा का जन्म हुआ था। विश्वकर्मा को दुनिया का पहला इंजीनियर और वास्तुकार माना जाता है। इसलिए इस दिन उद्योगों, फैक्ट्रियों और हर तरह की मशीन की पूजा की जाती है। ऐसा माना जाता है कि भगवान विश्वकर्मा ने ही देवताओं के लिए अस्त्रों, शस्त्रों और भवनों का, मंदिरों का निर्माण किया था। विश्वकर्मा ने सृष्टि की रचना में भगवान ब्रह्मा की सहायता भी की थी। ऐसे में इंजीनियरिंग काम में लगे लोग उनकी पूजा करते हैं। यह पूजा सभी तरह के कलाकारों और बुनकर शिल्पकारों और औद्योगिक घरानों द्वारा की जाती है। इस बार Vishwakarma puja पर कई विशेष संयोग बन रहे हैं और इस शुभ समय में पूजा करने पर हमें विशेष प्रकार की विशेष फलों की प्राप्ति होती है। आज की वीडियो में हम जानेंगे भगवान विश्वकर्मा का जन्म कैसे हुआ, उनकी पूजा कैसे करें और भगवान विश्वकर्मा की कृपा प्राप्त करने के लिए कुछ अचूक मंत्र भी बताऊंगी। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक खास बात, दोस्तों, अगर आप इस चैनल पर नए आए हैं और पहली बार आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन बटन प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाली वीडियो देख सकेंगे आप सबसे पहले। और जिन्होंने ये चैनल सब्सक्राइब कर दिया है यानी कि अपना प्यार इस चैनल को दिया है, उनका दिल से आभार, बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। इसी तरह इस चैनल को अपना प्यार देते रहिएगा और वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा ताकि कोई भी जानकारी छूट न जाए। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले जानते हैं भगवान विश्वकर्मा के जन्म को लेकर कई कथाएं हैं। तो आइए जानते हैं भगवान विश्वकर्मा का जन्म कैसे हुआ। दोस्तों, भगवान विश्वकर्मा के जन्म को लेकर शास्त्रों में अलग-अलग कथाएं प्रचलित हैं। वाराह पुराण के अनुसार ब्रह्मा जी ने विश्वकर्मा को धरती पर उत्पन्न किया था। वहीं विश्वकर्मा पुराण के अनुसार आदि नारायण ने सबसे पहले ब्रह्मा जी और फिर विश्वकर्मा जी की रचना की थी। भगवान विश्वकर्मा के जन्म को देवताओं और राक्षसों के बीच हुए समुद्र मंथन से भी जोड़ा जाता है।
अब जानते हैं कौन है भगवान विश्वकर्मा। ऐसा माना जाता है कि पौराणिक काल में देवताओं के अस्त्र शस्त्र और महलों का निर्माण भगवान विश्वकर्मा ने ही किया था। भगवान विश्वकर्मा को निर्माण और सर्जन का देवता माना जाता है। भगवान विश्वकर्मा ने सोने की लंका, पुष्पक विमान और इंद्र का वज्र और भगवान शिव का त्रिशूल, पांडवों के लिए इंद्रप्रस्थ नगर और भगवान कृष्ण की नगरी द्वारिका को बनाया था। भगवान विश्वकर्मा शिल्प में गजब की महारत हासिल थी, जिसके कारण इन्हें शिल्पकला का जनक माना जाता है। प्राचीन काल में जितने भी प्रसिद्ध सुप्रसिद्ध नगर और राजधानियाँ थी, उनका सर्जन भी विश्वकर्मा ने ही किया था। जैसे कि सतयुग का स्वर्गलोक, त्रेता युग की लंका, द्वापर की द्वारिका और कलयुग के हस्तिनापुर, महादेव का त्रिशूल, श्री हरि का सुदर्शन चक्र, हनुमान जी की गदा और यमराज का कालदंड, कर्ण के कुंडल और कुबेर के पुष्पक विमान का निर्माण भी विश्वकर्मा ने ही किया था। ऐसा भी माना जाता है कि पांडवों के लिए माया सभा भी विश्वकर्मा ने ही बनाई थी। ऋग्वेद में कहा गया है कि स्थापत्य वेद जो मशीन और आर्किटेक्चर की साइंस है, उसे भी विश्वकर्मा ने ही बनाया था। दिवाली के बाद गोवर्धन पूजा पर इनकी पूजा की जाती है। ऐसा माना जाता है कि विश्वकर्मा की पूजा करने वाले व्यक्ति को किसी तरह की कोई कमी नहीं रहती है। भगवान विश्वकर्मा की पूजा से व्यक्ति के बिजनेस में वृद्धि होती है और उसकी सभी तरह की मनोकामनाएं पूरी होती हैं। भगवान विश्वकर्मा जी की पूजा करने के लिए सबसे पहले स्नान आदि से निवृत्त होके शुद्ध वस्त्र धारण करके ज़मीन पर आठ पंखुड़ियों वाला एक कमल बनाकर उस पर सतंजा रखना चाहिए। उसके बाद पूरी श्रद्धा के साथ विश्वकर्मा जी की प्रतिमा पर पुष्प आदि चढ़ाकर उनकी पूजा करनी चाहिए और उनका आशीर्वाद लेना चाहिए। ऐसा करने से भगवान विश्वकर्मा की कृपा हम पर हमेशा बनी रहती है। भगवान विश्वकर्मा की पूजा से दरिद्रता का नाश होता है। इनकी पूजा करने वाले को कभी भी किसी तरह की कोई कमी नहीं होती है। इनकी पूजा से दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की होती है और हमारे जो बिजनेस होते हैं, बिजनेस और कारोबार फलता फूलता है। इनकी पूजा करने वाले की सभी मनोकामनाएं पूरी होती हैं।
दोस्तों, ऐसा माना जाता है कि भगवान सूर्य विश्वकर्मा के दामाद है। जी हाँ, विश्वकर्मा के दामाद भगवान सूर्य हैं। विश्वकर्मा की पत्नी का नाम आकृति है। इसके अलावा उनकी तीन और और भी पत्नी हैं, जिनसे उन्हें छह पुत्र हुए हैं। इनकी इनके मतलब उनकी भी दो पुत्रियां हैं, जिसमें संज्ञा नाम की पुत्री का विवाह सूर्यदेव से हुआ था, इसलिए भगवान सूर्य विश्वकर्मा के दामाद माने जाते हैं। आइए अब जानते हैं विश्वकर्मा की पूजा के मंत्र। मंत्र इस प्रकार है, ध्यान से सुनिएगा। ओम आधार शक्तपे नमः, ओम कुमयी नमः, ओम अनंतम नमः, पृथ्वै नमः। ये मंत्र हैं। इन मंत्रों का जाप करने से भगवान विश्वकर्मा की कृपा हम पर हमेशा बनी रहती है। और पूजा के समय रुद्राक्ष की माला से विश्वकर्मा पूजा मंत्र का जाप करना चाहिए। जाप के समय इस बात का ध्यान रखें कि मंत्र का उच्चारण सही हो। गलत उच्चारण करने से आपको इस पूजा का फल नहीं मिल सकता है, इसलिए मंत्र का उच्चारण साफ और सही शब्दों में करना चाहिए। इस दिन मशीनों को पूरी तरह से आराम देने के साथ ही इस दिन तामसिक भोजन यानी कि मांस मदिरा का सेवन नहीं करना चाहिए। साथ ही अपने बिजनेस और रोजगार को बढ़ाने के लिए इस दिन किसी गरीब असहाय लोगों को दान दक्षिणा जरूर देनी चाहिए। इसके अलावा रोज़मर्रा इस्तेमाल होने वाली चीज़ों का भी सम्मान करना चाहिए। भगवान विश्वकर्मा को देवताओं का शिल्पकार माना जाता है। ऐसे में इस दिन किसी भी प्रकार के औजारों का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, भले ही ये उपकरण घर के ही क्यों ना हो, लेकिन उनके इस्तेमाल से भी बचना चाहिए। साथ ही मशीनों को इधर उधर बिखराने से भी बचना चाहिए। इसके अलावा अपने औजारों को किसी को भी उधार में न दें, इस बात का आप खास ख्याल रखिएगा। इस दिन ऑफिस के साथ ही घर में भी सभी मशीनों की पूजा करनी चाहिए, चाहे बिजली के उपकरण हो या फिर बाहर खड़ी गाड़ी। विश्वकर्मा जी की पूजा के दिन सभी की सफाई करनी चाहिए, साफ सफाई करनी चाहिए। अगर ज़रूरी हो तो ऑयलिंग और ग्रीसिंग भी करें। इस दिन इनकी देखभाल किसी मशीनी की तरह ना करके इस प्रकार करें जिससे ऐसा प्रतीत हो कि आप भगवान विश्वकर्मा की पूजा कर रहे हैं।
इस दिन भगवान विश्वकर्मा की पूजा करने से हमारे बिजनेस में वृद्धि होती है और साथ ही हमारे सुख सौभाग्य में भी वृद्धि होती है। घर में सुख शांति का आगम आगमन होता है। और Vishwakarma puja उन लोगों के लिए ज़्यादा महत्वपूर्ण है जो कलाकार हैं, शिल्पकार हैं और बिजनेसमैन हैं। अगर आप इस दिन पूजा कर रहे हैं तो आपको बहुत सारी बातों का खास ख्याल रखना चाहिए ताकि आपसे कोई गलती ना हो जाए। तो उम्मीद है दोस्तों आपको ये जानकारी पसंद आई होगी। तो अब आप इसे लाइक कर सकते हैं। देखिए दोस्तों, लाइक करने में पैसे खर्च नहीं होते हैं, आपके लाइक से ही हमारा मोटिवेशन अप होता है। अगर आपको जानकारी पसंद आती है तो दिल खोल के लाइक कीजिएगा और जानकारी को आगे बढ़ाकर अपनी फैमिली में, अपने फ्रेंड्स में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा ताकि इस जानकारी से किसी और का भी भला हो सके। और अगर आपका कोई प्रश्न है या कोई सुझाव है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा ताकि आने वाली वीडियो देख सकेंगे आप सबसे पहले। और वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलेंगे नई जानकारी के साथ, तब तक आप खुश रहें, स्वस्थ रहें, अपना ख्याल रखें और अपनों का भी ख्याल रखें। जय श्री हरि, हर हर महादेव।